आकाशवाणी मध्यप्रदेश से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं राना शाहिद। लोकसभा चुनाव के सातवें और अंतिम चरण के लिए प्रचार कल शाम को थम जाएगा। इसके पहले इस चरण की सीटों पर प्रचार चरम पर है। आज प्रधानमंत्री और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता NARENDRAMODI ने पश्चिम बंगाल के मथुरापुर में एक चुनावी रैली को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि पिछले दस वर्षों में केंद्र सरकार ने चार करोड़ गरीबों को पक्के घर मुहैया कराए हैं और बारह करोड़ से अधिक घरों में नल से पानी कनेक्शन पहुंचाया है। साथ ही हर गांव में बिजली पहुंचाई गई है। श्री मोदी ने कहा कि यह चुनाव जनता खुद आगे बढ़कर लड़ रही है, क्योंकि उन्होंने दस साल की विकास यात्रा देखी है। उधर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी ने कहा है कि पंजाब में ड्रग्स एक गंभीर समस्या है और यह समस्या दिन प्रतिदिन बढ़ रही है। लुधियाना में आज एक रैली को संबोधित करते हुए उन्होंने इस मुद्दे पर कड़ी कार्रवाई करने की आवश्यकता की बात कही। श्री गांधी ने किसानों को न्यूनतम समर्थन मूल्य कार्यान्वित करने का वचन दिया और कहा कि किसानों के ऋण भी माफ कर दिए जाएंगे। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव आज सागर जिले के खुरई तहसील के बरोदिया नौनागिर के पीड़ित अहिरवार परिवार से मिलने पहुंचे। पिछले दिनों राजेंद्र अहिरवार और उनकी भतीजी अंजना अहिरवार की हादसे में मृत्यु हो गई थी। डॉक्टर यादव ने परिवार के बीच बैठकर चर्चा की। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने पप्पू रजक के घर जाकर उनके परिवारजनों से भी मुलाकात की। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने बरोदिया नौनागिर की घटना पर दुख व्यक्त करते हुए कहा है कि ऐसी घटना न हो, यह हमारा प्रयास होगा। राज्य सरकार पीड़ित परिवार के साथ है। उन्होंने ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए यहां पर पुलिस चौकी खोलने की घोषणा की। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कहा कि स्वर्गीय राजेंद्र अहिरवार के परिवार को आठ लाख पच्चीस हजार रुपए की आर्थिक सहायता उपलब्ध कराई जाएगी। प्रदेश में रेत सहित अन्य खनिजों के अवैध उत्खनन, परिवहन, भंडारण तथा ओवरलोडिंग पर कार्रवाई जारी है। नदियों में निर्धारित मापदंड से हटकर उत्खनन करने वालों पर भी सख्त कार्यवाही की जा रही है। देवास, सीहोर, नर्मदापुरम, नरसिंहपुर, खरगोन, हरदा एवं शहडोल सहित प्रदेश में लगभग 200 प्रकरण दर्ज कर डंपर, पोकलेन मशीन, पनडुब्बी इत्यादि जब्त की गई है और एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए का राजस्व अर्थदंड अधिरोपित किया गया है। उल्लेखनीय है कि मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव द्वारा गत दिवस विभागों की समीक्षा के दौरान नदियों से अवैध उत्खनन करने वालों पर सख्त कार्रवाई करने के निर्देश दिए थे। अवैध उत्खनन करने वालों के विरुद्ध 15 जून तक अभियान चलाकर सख्त कार्रवाई करने के निर्देश दिए गए हैं।
प्रदेश में भीषण गर्मी का दौर आज भी जारी है। मौसम विभाग ने आज भी गर्मी के तेवर इसी तरह बने रहने की संभावना जताई है, लेकिन कल से तापमान में कुछ गिरावट हो सकती है। भोपाल मौसम विज्ञान केंद्र द्वारा ग्वालियर, निवाड़ी समेत 18 जिलों में भीषण लू का रेड अलर्ट जारी किया गया है। वहीं 21 जिलों में लू का ऑरेंज और येलो अलर्ट है। वरिष्ठ मौसम विशेषज्ञ अजय शुक्ला ने बताया कि वर्तमान में पड़ोसी राज्य राजस्थान, गुजरात और उत्तर प्रदेश भीषण गर्मी की चपेट में हैं। प्रदेश में चार चरणों में संपन्न लोकसभा चुनाव की मतगणना चार जून को होगी। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने कल प्रदेश के सभी उनतीस लोकसभा संसदीय क्षेत्रों के रिटर्निंग अधिकारियों, सहायक रिटर्निंग अधिकारियों तथा कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर उन्हें मतगणना से जुड़ी सभी तैयारियों के संबंध में निर्देश दिए। अब कुछ समाचार संक्षेप में। धार में संस्कार भारती द्वारा 26 से 28 मई तक तीन दिवसीय संगीत, चित्रकला और मूर्तिकला प्रशिक्षण कार्यशाला का आयोजन किया गया, जिसमें बड़ी संख्या में बच्चों और युवाओं ने भागीदारी की। बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में बाघ दर्शन के लिए देश दुनिया भर से आए पर्यटकों की सुविधा के लिए पहली बार वाटर एटीएम की शुरुआत की गई है, जिससे भीषण गर्मी में कम दामों में पेयजल उपलब्ध रहेगा। आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।